नमस्कार दोस्तों, आज की इस video हम लोग जानेंगे class 9 के science का पहला chapter matter in our surrounding. तो इसको हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं matter क्या होता है। तो matter क्या होता है? Matter है anything which can occupy space, कोई भी चीज जो स्पेस ऑक्यूपाई करता है और उसके पास मास भी होता है तो उसको हम लोग matter कहेंगे। आसान भाषा में इसको समझने के लिए हम लोग समझ सकते हैं कि हम लोग आसपास कुछ भी, जो भी कुछ हम लोग देख रहे हैं वो सब कुछ matter है। आप इस मोबाइल में इस video को देख रहे हैं, ये भी matter है। आपके आसपास जो पानी है, हवा है, टेबल है, कुर्सी है, खिड़की है, बेड है, कुछ भी है, पंखा है, कुछ भी आपको दिख रहा है, घर दिख रहा है, पार्क दिख रहा है, कुछ भी आपको अगर आसपास दिख रहा है वो सारा कुछ matter कहलाता है। जो भी आप देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, यहाँ तक कि एयर, एयर को तो हम देख नहीं सकते लेकिन हम उसको फील तो कर सकते हैं, वो भी matter है। ठीक है, तो matter का डेफिनेशन ये होता है कि कोई भी चीज जो स्पेस ऑक्यूपाई कर रही है, जैसे कि हमारे सामने कुछ भी है, ठीक है, आपके मोबाइल फोन को ही रख लेते हैं तो मोबाइल फोन एक स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, साथ में उसका मास भी है, तो ये चीज matter हो जाती है। पानी, पानी की बात करें तो वो एक मास भी ऑक्यूपाई, उसका मास भी है और वो एक स्पेस भी ऑक्यूपाई कर रहा है। हम इसको ग्लास में रखें तो एक ग्लास को भर देता है, एक जार में रखें तो ग्लास जार को भर देता है। तो इस तरह से कोई भी चीज जो कि उसका अगर अपना एक मास हो, उसके साथ साथ उसका वो कोई एक जगह घेरे तो वो matter कहलाता है। इतना ही नहीं, पूरा जो यूनिवर्स है, जितने चांद, तारा, गैलेक्सी, ब्लैक होल, जितना टोटल चीज ही matter कहलाती है। ठीक है, तो ये समझने का कंसेप्ट है। हम आसपास जितने भी चीजें जो हम अपने आंखों से देख रहे हैं वो सब कुछ matter कहलाते हैं। तो इसका एग्जाम्पल भी अगर कोई कहे matter का एग्जाम्पल देने को, तो अपने आसपास जो भी चीज देख लीजिए, जो भी चीज दिखाई दे रही है, एयर है, वाटर है, स्टोन है, क्लाउड है, जो एग्जाम्पल हो गया, स्टार है, प्लैनेट है, सब कुछ, इवन होल यूनिवर्स ये matter कहलाता है। जो भी चीज आप देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, सूंघ सकते हैं, वो सारा चीज matter होता है। ठीक है, इसका कंसेप्ट क्लियर हो गया। तो matter का ये डेफिनेशन अगर कोई कहे लिखने के लिए तो anything that have both mass and volume. ठीक है, और इसको दूसरे तरह से लिख सकते हैं, anything that can occupy space and has mass is called matter. तो ये इसका डेफिनेशन हो जाएगा, कहीं एग्जाम में आता है लिखने के लिए तो इस ढंग से इसको लिखेंगे। इसका एग्जाम्पल मैंने दे दिया। अब अगर इंडियन फिलोसफर की बात करें, जो पुराने हमारे जो ऋषि मुनि थे उनके द्वारा जो पुराण में जो लिखे हुए हैं matter का जो उसमें वर्णन किया गया है, तो वो बताया गया कि matter को उनके हिसाब से पांच डिफरेंट पार्ट में बांटा गया है, जिसको पंच तत्व कहते हैं, साइंस बुक में लिखा हुआ है। तो वो पंच तत्व क्या हो जाते हैं, तो एयर हो गया, अर्थ है, फायर है, स्काई है एंड वाटर, इसको पंच तत्व बोलते हैं। इसी से सारा ब्रह्मांड बना है, पूरी पृथ्वी बनी है, हर चीज बना है। तो ऐसा इंडियन फिलोसफर के हिसाब से इसमें वर्णन किया गया है।
अब states of matter, matter जो होता है कि उसको हम लोग क्लासिफाई जो करते हैं, एग्जैक्टली क्लासिफाई नहीं कर सकते। जो भी matter है वो अपना स्टेट चेंज करता है, ठीक है। तो वो स्टेट चेंज करता है, तो अभी के लिए हम समझ लेते हैं कि जो भी चीज हम आसपास अपने पास देख रहे हैं वो तीन स्टेट में ही रहेंगे। जैसे कि वो solid हो सकता है, liquid हो सकता है या gas हो सकता है, तीनों ही matter है, लेकिन ये स्टेज है। जैसे कि आइस का एग्जाम्पल ले लें, जो आइस है, वाटर जो है वो अगर solid स्टेट में है तो आइस है, अगर वो liquid है तो वाटर पानी के स्टेट में है, अगर वो gas है तो वाटर वेपर में है। तो है वाटर ही, लेकिन अपना अगर स्टेट चेंज कर रहा है तो पूरा matter को स्टडी करने के लिए हम लोग पूरे matter को तीन डिवीजन, वैसे तो पांच होते हैं, लास्ट में मैं अगले video में चाहे इसी video में लास्ट में मैं बताऊंगा कि बाकी के दो स्टेट में, लेकिन मेनली हम लोग तीन स्टेट रखते हैं, solid, liquid और गैसेस स्टेट, ठीक है। अब कुछ ये समझते हैं कि जो भी matter है हमारे आसपास, जो भी चीज है वो क्या चीज से बना, जो matter है वो क्या चीज से बना हुआ है। तो matter वेरी टाइनी पार्टिकल से बना हुआ है, जिसको एटम मॉलिक्यूल्स कहते हैं। अभी के लिए हम एटम मॉलिक्यूल नहीं कर रहे हैं, अभी के लिए हम लोग सिर्फ इसको पार्टिकल लेके चलेंगे। वेरी टाइनी पार्टिकल, पार्टिकल की साइज कितनी होगी ये अगर टाइनी पार्टिकल करें तो ये दस अरब पार्ट, अगर मीटर का एक दस अरबवां हिस्सा भी कर दें, मतलब कि इतना छोटा, इतना छोटा आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, इतना छोटी पार्टिकल से ये बनी होती है। हाँ, सब कुछ solid भी उसी पार्टिकल से बनी होती है, liquid भी उसी पार्टिकल से, gases भी। हाँ, पार्टिकल साइज अलग अलग हो सकते हैं, उसका बीच का अरेंजमेंट अलग अलग हो सकता है, लेकिन बना हुआ है पार्टिकल से। उनके बीच का जो अभी आगे आएगा तो वो अलग हो सकता है, उसका पार्टिकल का साइज भी अलग अलग होगा। जैसे कोई एक matter है, जैसे कि कोई एक मेटल है, आयरन ले लें तो उसका पार्टिकल का साइज, वाटर ले लें उसके पार्टिकल का साइज सेम नहीं होगा, अलग अलग होगा। वो क्या होगा, अलग होगा, वो आगे की चीज है, लेकिन सेम नहीं होगा, साइज अलग होगा, लेकिन होगा पार्टिकल ही, पार्टिकल से ही बना हुआ होता है, ठीक है। तो ये समझने का है। और solid liquid gas तीनों पार्टिकल से, वेरी टाइनी पार्टिकल से बने होते हैं। अगला बात करते हैं अब लोग आगे इसको solid liquid gas को समझने से पहले हम लोग इसका matter का थोड़ा नेचर समझ लेते हैं। ये नेचर कैसा होता है, इसका प्रॉपर्टीज क्या होती है। तो बेसिक प्रॉपर्टी जो है, इसे आगे solid liquid gas जो हम लोग पढ़ेंगे उसको समझने में बहुत आसानी होगी। तो जो भी पार्टिकल से बने हो तो वो काफी छोटे हैं, जैसे मैंने अभी बताया, वेरी वेरी टाइनी पार्टिकल से सिंपल माइक्रोस्कोप और कंपाउंड माइक्रोस्कोप से दिखेगा नहीं, ये स्पेशल इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ये सबसे देखना पड़ेगा। तो इसका मैंने एक फोटो भी निकाला था, तो ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपके पास जो फोटो, ये कार्बन का जो है, कार्बन जो होता है एलिमेंट, उसका ये फोटो है, इसके एटम्स का। ये आप जो देख रहे हैं ग्रीन ग्रीन जो स्पॉट देख रहे हैं, ये जो देख रहे हैं ये एटम्स है, ये इतने छोटे होते हैं, इसको जूम करके यहाँ पे दिखाया गया। ये मतलब एक, एक हमारे बाल के मोटाई से भी एक लाख गुना मतलब छोटे, इसको अगर काटा जाए बाल को तो ये साइज निकल के आता है, इतना छोटा इसका साइज होता है।
अब आते हैं तो पार्टिकल जितने होते हैं वो वेरी स्मॉल साइज के होते हैं, पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट होता है कि पार्टिकल जो भी होते हैं इनके बीच में स्पेस होता है, ठीक है। ये कि, किसी भी तरह का हम पार्टिकल ले लें, अगर matter ले लें, तो उनके बीच में जो पार्टिकल होंगे उनके बीच में स्पेस होगा ही होगा। इसको हम प्रूव कैसे कर सकते हैं? सिंपल सा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि आप ग्लास में पानी ले लीजिए, उसमें एक चम्मच नमक डाल दीजिए, चाहे चीनी डाल दीजिए, उसको आप घोल दीजिए, तो वो नमक चीनी कहाँ चला गया? उस जो स्पेस के, जो पार्टिकल्स के, जो वाटर के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस है वहां पे चले गए नमक के पार्टिकल। तो इससे प्रूफ हो जाता है कि हाँ भाई ये matter के अंदर में स्पेस होते हैं, matter के अंदर जो पार्टिकल होते हैं उसके बीच में स्पेस होते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो particles of matter are continuously moving. ये जो जितने पार्टिकल्स होंगे ये कंटिन्यूअस मूव करते रहेंगे। हो सकता है कि किसी में ज्यादा मूव करें, किसी में कम मूव करें, लेकिन मूव करेंगे जरूर, ठीक है। तो ये एक कंसेप्ट हो गया कि जितने भी पार्टिकल होते, पहला तो हो गया कि बहुत टाइनी पार्टिकल होते हैं, दूसरा प्रॉपर्टी हो गया कि ये इनके बीच में स्पेस होता है। अब स्पेस है तो ये घूमेंगे, अपना मोशन कुछ करेंगे। अब किस तरह का मोशन होगा, रैंडम मोशन होगा कि पार्टिकुलर मोशन होगा, ये अलग बात है, लेकिन मोशन तो होगा। अब ये solid liquid gas सब में होगा, सब में होगा, लेकिन किसी में ज्यादा हो सकता है, किसी में कम हो सकता है, तो लेकिन मोशन होगा, लेकिन कितना होगा क्या वो इस पे हमको नहीं जाना है, हमको बस ये जानना है कि हाँ इनके बीच में मोशन होगा, ये पार्टिकल मूव करेंगे। ओके, अब फोर्थ पॉइंट की अगर हम लोग बात करें तो पार्टिकल्स ऑफ matter है अट्रैक्ट ईच अदर, ठीक है। तो पार्टिकल जो matter, जितने पार्टिकल्स होंगे किसी भी matter के, तो वो आपस में अट्रैक्शन फोर्स इसमें होगा, आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। जैसे कि एनसीईआरटी बुक में एग्जांपल दिया हुआ है कि आप टैप से वाटर गिर रहा है, उसके बीच में आप उंगली लगाते हो, ठीक है, तो फिर भी वो अलग नहीं होता है पानी, वो आपस में चिपक के ही गिरते रहता है पानी। तो एक तरह से ये भी प्रूफ हो जाता है। और वैसे भी आप वाटर ले लो, आप कोई भी solid ले लो, कोई भी ब्लॉक ले लो, तो सारे matter एक साथ रहते हैं। तो ये एक तरह का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दिखाता है इनके पार्टिकल के बीच में, नहीं तो ये पूरा का पूरा बिखर जाता, ठीक है। तो ये इसका बीच का कंसेप्ट है कि ये चार मेन प्रॉपर्टी हो गए कि वेरी टाइनी पार्टिकल होंगे, उसके बीच में मोशन होगा, उनके बीच में स्पेस होगा, उसके साथ साथ इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी होगा। अब हम लोग ये तो इमेज देख लिया। अब हम लोग physical properties, on the basis of physical properties, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज का मतलब हो गया कि वैसा प्रॉपर्टी जिसको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, उसकी डेंसिटी नाप सकते हैं, उसका वॉल्यूम देख सकते हैं। इस आधार पे matter को तीन स्टेज में, तीन स्टेट्स में बांटा गया है। वो हो गया solid liquid gas, जैसे कि मैंने अभी बताया, ठीक है। अब एक एक करके solid liquid gas को हम लोग पढ़ते हैं, डिटेल में देखते हैं, ठीक है। तो वैसा matter जिसका वॉल्यूम फिक्स्ड हो और शेप भी फिक्स्ड हो, ठीक है, उसको हम लोग solid कहेंगे, ठीक है। सिंपल सा डेफिनेशन, अगर कहीं डेफिनेशन आ जाए तो matter having fixed volume and fixed shape is known as solid. Okay, अब एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। तो एग्जाम्पल में आपके सामने जो भी एग्जाम्पल है, जैसे कि आइस हो गया, बर्फ हो गया, ठीक है, रॉक हो गया, टेबल हो गया, हाउस हो गया, आपका मोबाइल फोन्स हो गया, आपके सामने पेन है, टेबल है, चेयर है, ये सारे सॉलिड्स के एग्जाम्पल होंगे। आप अगर हम इसका फो-, आ, मतलब अगर जूम इमेज देखें, जैसे कि आइस क्यूब है आपके सामने, ठीक है, इसके एक पार्ट, पार्टिकुलर एक पॉइंट पर इसको जूम करके इसका माइक्रोस्कोपिक इमेज लिया गया तो वो इस तरह का दिखता है, ठीक है। इसके सारे पार्टिकल आपस में पूरी तरह से कॉम्पैक्ट होंगे, इनके बीच का स्पेस काफी कम होगा। हम लोग देखते हैं अभी प्रॉपर्टीज में क्या क्या है। तो इस तरह का इसका अगर हम लोग जूम करके एक इमेज निकालेंगे तो इस तरह का इसमें आएगा। अगर हम लोग प्रॉपर्टीज की बात करते हैं, solid की प्रॉपर्टीज की बात करें तो क्या क्या प्रॉपर्टीज होगी। फिक्स्ड शेप होगा, कोई भी solid है उसका एक पार्टिकुलर फिक्स्ड शेप होता है, जब तक कि आप उसको तोड़ ना दें। अब आप कहेंगे कि चेयर है या टेबल है उसको मैं तोड़ देता हूं तो वो तो फिर शेप उसका बिगड़ गया, तो आप एक्सटर्नली फोर्स उस पर अप्लाइड कर रहे हैं तब उसका जाके शेप बिगड़ा है, ठीक है। नहीं, अगर आपको उसी स्थिति में किसी solid को आप छोड़ देते हैं तो सदियों सदियों तक वो उसी स्टेट में रहेगा, वो solid का solid शेप उसका मेंटेन रहेगा। चाहे आप उसको अर्थ मतलब रूम में रखें, रोड पे रख दें, कहीं पे भी रख दें, उसका शेप में कोई चेंज नहीं होना है, या हवा में भी उछाल दें, ठीक है। जब तक कि वो आप उसको एक्सटर्नल हाई फोर्स अप्लाई करके उसको तोड़ नहीं देते तब तक तो उसका शेप मेंटेन रहेगा, वो एक पार्टिकुलर शेप को मेंटेन करेगा, ठीक है। उसका वॉल्यूम की बात करते हैं तो जो वो वॉल्यूम घेर रहा है उसको आप अगर किसी एक आपका मोबाइल का ही एग्जाम्पल लेते हैं, इसको आप एक जग में रख दें तो भी अपना ही शेप लेगा, उसको टेबल पे रखें तो भी अपना ही शेप लेगा, उसके वॉल्यूम में चेंज नहीं हो रहा, वो आगे पीछे वो बड़ा छोटा नहीं हो रहा है। वॉल्यूम का जो आप पढ़े हैं length into breadth into height, उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। यही है, यही है उसकी फिक्स्ड वॉल्यूम। तो फिक्स्ड वॉल्यूम आपको समझ, फिक्स्ड शेप भी होगा, फिक्स्ड वॉल्यूम भी होगा, वो फ्लो नहीं करेगा। तीसरा प्रॉपर्टी है, फ्लो नहीं करने का मतलब क्या है कि आप कोई solid ब्लॉक है, कोई वुड का ब्लॉक है, ठीक है, लकड़ी है, उसको आप एक जगह कहीं रख देते हैं, वो अपने आप थोड़ी मूव करता है, मूव नहीं करेगा वो। तो यही है, वो अपने आप से मूव नहीं करेगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि स्पेस बिटवीन द पार्टिकल्स, जो matter है, जो solid है, उसके बीच में जो पार्टिकल्स, उसके जो पार्टिकल्स जिससे वो बने हुए हैं, उसके बीच का जो दूरी होगा, पार्टिकल्स की जो दूरी होगी वो वेरी लेस होगी, बहुत कम, लेकिन होगी। ये समझने की बात है, उसमें पार्टिकल्स के बीच में थोड़ी तो डिस्टेंस होगी, लेकिन वो बहुत कम होगी comparison to liquid and gas जो अभी आएगा उसके कंपैरिजन में अगर बात करें तो काफी कम दूरी होगी इनके बीच में, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे फोटो में भी देख सकते हैं कि यहाँ पे जो दूरी दिखाई गई है वो काफी कम दिखाई गई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी कॉम्पैक्ट होंगे। उसके साथ साथ पास में है पार्टिकल, तो इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इनके बीच का जो अट्रैक्शन फोर्स है वो भी काफी ज्यादा होगा, ठीक है। तो ये भी कंसेप्ट हो गया। उसका इसकी कंप्रेसिबिलिटी, अगर इसको हम प्रेस करते हैं तो इतनी आसानी से ये प्रेस नहीं होने वाली, इसकी कंप्रेसिबिलिटी ना के बराबर होती है, इसको आप कंप्रेस नहीं कर सकते।
ठीक है। वो अलग बात है कि एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एक स्पंज है, उसमें तो उसको आप कंप्रेस कर रहे हैं, वो तो solid है देखने में, उसको आप कंप्रेस कर रहे हैं तो कंप्रेस करने कंप्रेस हो जाता है, solid है फिर भी, क्योंकि वो उसके अंदर एयर के सैक्स होते हैं, उसके अंदर एयर के पार्टिकल उसमें काफी फंसे रहते हैं। उसको आप प्रेस करते जाओ, एक बार प्रेस हो गए सारे एयर के अगर जो एयर होते हैं उसको वो निकल जाएंगे, उसके बाद वो प्रेस नहीं होगा। तो ये है इसका मेन प्रॉपर्टीज कि कंप्रेसिबिलिटी इसकी नहीं होती। हाँ, भले वो टूट जाएगा, आप एक ब्रिक ले लो, उसको कंप्रेस करो, कंप्रेस होगा नहीं, बहुत ज्यादा फोर्स अप्लाई कर दो वो ब्रेक ही हो जाएगा, डिफॉर्म ही हो जाएगा, लेकिन वो प्रेस कंप्रेस नहीं होगा, ठीक है। कंप्रेस मतलब कि उसको दबा देना, वो चीज नहीं होगी, ठीक है। उसका अगर उसका हम डेंसिटी की बात करें तो इसकी डेंसिटी आमतौर पे देखी गई है कि बाकी स्टेट ऑफ matter है जो liquid है gas है, कुछ एक्सेप्शन मिलेंगे, लेकिन आमतौर पे देखा गया है कि ये सबसे ज्यादा होती है solid की डेंसिटी, ठीक है। ये समझने की चाहिए। तो डेंसिटी के मामले में इसकी हायर डेंसिटी होती है। liquid की बात कर लेते हैं तो इसमें समझने का है, liquid वैसा चीज हो गया जिसकी फिक्स्ड शेप नहीं होगी, इसकी शेप जो है वो फिक्स्ड नहीं होगी, लेकिन वॉल्यूम फिक्स्ड होगा, ठीक है। Matters having no fixed shape but having the fixed volume is known as liquid, ठीक है। जैसे एग्जांपल में आप ले सकते हैं, वाटर हो गया, पेट्रोल हो गया, मर्क्यूरी, मर्क्यूरी liquid होता है रूम टेम्परेचर पे, ठीक है, मिल्क हो गया, ब्लड हो गया, ये सारा एग्जाम्पल हो गया liquid का। अब फिक्स्ड शेप नहीं होता है लेकिन फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, ये कैसे समझे? तो इसको समझने के लिए हो गया कि जैसे आप liquid लिए, वाटर, वाटर को लेते हैं तो एक गिलास में आप वाटर लीजिए, उसको जग में डाल दीजिए, उसका शेप चेंज हो रहा है, आप देख रहे हैं, उसको आप एक प्लेट में डाल दीजिए, प्लेट में डालिएगा वो फ्लैट हो जाएगा, उसको आप गिलास में डाल दीजिए तो वो सर्किल टाइप में, मतलब सिलेंडर टाइप में, जो, जो गिलास का शेप है, मतलब कि liquid को जिस शेप कंटेनर में डाला जाए, ठीक है, वो उसका शेप ले लेता है। जबकि solid के साथ ऐसा नहीं हो रहा था। आप solid एक अपने मोबाइल को लेके गिलास में डाल दीजिए तो थोड़ी वो गिलास का शेप ले लेगा, वो गिलास का शेप नहीं लेगा, वो अपना ही शेप मेंटेन रखेगा, उसका शेप फिक्स्ड होता है। इसमें इसका शेप फिक्स्ड नहीं होता है। इसको liquid को आप जिसमें, जैसे वाटर है जो कि liquid का एग्जांपल है, इसको आप जिस शेप में डालिएगा, जिस कंटेनर में डालिएगा, जिस जगह पे भी रखिएगा, वो उसका शेप ले लेगा। आप उसको जमीन पर रख दिए वो पूरा फैल जाएगा, मतलब एक लेयर्स बना लेगा। तो इसके कारण उसका शेप फिक्स्ड नहीं होता, लेकिन वॉल्यूम फिक्स्ड होता है। वॉल्यूम फिक्स्ड का मतलब आप एक गिलास में एक वाटर लिए, उसको एक जग में डाल दिए, तो उसमें जो वाटर जो गिलास में उसका हम वॉल्यूम निकालेंगे, ठीक है, सिलेंडर का जो वॉल्यूम निकाले वो जग में निकालेंगे, दोनों का सेम आएगा, ठीक है। आप देख रहे हैं हाइट में अंतर पड़ जाता है, उसका जो बेस बढ़ जाएगा तो उसके कारण हाइट में डिफरेंस आ जाता है, वॉल्यूम उसका सेम रहता है, आयतन जो है वो उतना ही जगह लेगा। आप एक गिलास वाटर को एक बाल्टी में डाल देते हैं, ठीक है, 25 लीटर की बाल्टी आप एक गिलास, मतलब कि 1/4 ऑफ द लीटर एक गिलास है, उसको आप एक बाल्टी में डाल देते तो थोड़ी पूरा बाल्टी को भर देगा। वॉल्यूम अगर चेंज होता तो वो पूरा बाल्टी को भर देता, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो वो अपना पेंदी में ही नीचे में वो वाटर रहेगा, उसके उसका जो वॉल्यूम है वो चेंज नहीं होगा, हाँ शेप चेंज हो जाएगा। तो यही इसका डेफिनेशन हो गया liquid का, इसका शेप फिक्स्ड नहीं होता लेकिन वॉल्यूम फिक्स्ड होता है।
इसी को liquid कहते हैं। तो ये दो प्रॉपर्टी हमने देख लिया। Can flow from higher to low, याद कीजिए solid वाला में वो फ्लो नहीं होता था। जैसे एक वुडन ब्लॉक है आपके टेबल पे रखा हुआ है, ठीक है, वो अपने आप ही नहीं फ्लो होने लगे, लेकिन liquid है, इसको आप गिरा दीजिए कहीं पे, कहीं पे रख दीजिए, अगर उसको हायर अल्टीट्यूड मतलब कि हाई हाइट से लो पे वो हमेशा फ्लो करने की कोशिश करेगा, अपने आप ही मूव करेगा। जैसे किसी स्लोप पे आप एक पानी गिरा दीजिए, वो मूव कर जाएगा, वो फ्लो करेगा, ये इसकी प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। ये प्रॉपर्टी solid में नहीं पाई जाती, ये liquid में पाई जाती है, ठीक है। अब स्पेस बिटवीन द जो पार्टिकल्स होंगे, जो liquid के, जो liquid तो matter है, उसके अंदर का जो पार्टिकल्स हैं, ये एटम मॉलिक्यूल्स आप बोल सकते हैं, उसके बीच का जो स्पेस होगा वो एज कंपेरिजन टू solid वो थोड़ा सा ज्यादा होगा, ठीक है। solid में बिल्कुल कॉम्पैक्ट होता था, उससे थोड़ा मीडियम स्पेस होगा, इसमें स्पेस ज्यादा होगा। इसके कारण पार्टिकल का जो अट्रैक्शन है वो भी उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम हो जाएगा और इसके कारण ये मूव भी करेगा, ठीक है। तो रैंडम मोशन जो इसमें होगा liquid में वो होगा, इसमें होगा, जबकि जो solid है उसका जो मोशन वो निग्लिजिबल है, अपने प्लेस पे ही हो सकता है वाइब्रेट करके रह जाए, लेकिन liquid में वो पार्टिकल मूव करेंगे, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल हो गया। जैसे कि आप एक जार ले लेते हैं, उसमें प्योर वाटर है, उसमें एक बूंद आप इंक डाल दीजिए या कोई एक बूंद कलर डाल दीजिए, वो देखिए आप धीरे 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 करके पूरा में फ्लो कर जाएगा। तो पार्टिकल मूव कर रहे हैं इसीलिए हो रहा है। वही आप solid ब्लॉक ले लीजिए, कोई लकड़ी ले लीजिए या कुछ, एक बूंद आप इंक डाल दीजिए, वो इंक वहीं पे रह जाएगा, पूरा ब्लॉक वो ब्लू कलर का इंक से कलर्ड नहीं होने वाला, वो पूरा solid पर वो फैलने वाला नहीं। लेकिन liquid में अगर एक जार में आप वाटर है, उसमें एक बूंद आप डाल दिए, इंक डाल दिए, कलर डाल, कुछ भी डाल दिए, वो धीरे धीरे करके कुछ समय के बाद, मतलब कि आधा घंटा हो या फिर दस मिनट हो, उसमें पूरा का कलर वो ले लेगा, वो कलर उसमें डिजॉल्व हो जाएगा, उसमें वो फैल जाएगा। तो ये प्रूफ कर देता है कि ये पार्टिकल मूव कर रहे हैं liquid में, ठीक है। उसके बाद कंप्रेसिबिलिटी की बात करते हैं, कितना दबा सकते हैं, तो इसमें भी नेग्लिजिबल होता है, इसको भी आप ज्यादा कंप्रेस नहीं कर सकते, liquid को भी आप कंप्रेसिबिलिटी ना के बराबर होती है। डेंसिटी की बात करें तो डेंसिटी liquid की एज कंपेरिजन टू solid थोड़ी कम होती है, कहीं कहीं एक्सेप्शन मिलेगा कि कहीं ज्यादा भी हो जाए, लेकिन एज कंपेरिजन टू solid अगर हम बात करें तो इसकी डेंसिटी कम होती है। वहीं अगर गैसेस से कंपेरिजन करें तो liquid की डेंसिटी gas के कंपैरिजन में ज्यादा होती है। तो सबसे हायर डेंसिटी हो गई आपकी solid की, उसके बाद liquid, फिर gas आता है, ठीक है। और जो पार्टिकल अट्रैक्शन है उसमें मीडियम रहेगा, solid में ज्यादा था, इसमें मीडियम रहेगा, gas में और लो रहेगा। हम लोग gas की बात कर लेते हैं, तो gas में हो गया कि इसका डेफिनेशन क्या लिखेंगे, matter having no fixed shape and no fixed volume is known as gas, ठीक है। आसान सा कंसेप्ट है इसका। solid में क्या था, शेप भी फिक्स्ड था, वॉल्यूम भी फिक्स्ड था।
liquid में क्या हुआ, उसका जो शेप है वो फिक्स्ड नहीं रहा लेकिन वॉल्यूम फिक्स्ड रहा। गैसेस में क्या हुआ कि इसका शेप भी फिक्स्ड नहीं रहेगा, वॉल्यूम भी फिक्स्ड नहीं रहेगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए वाटर वेपर हो गया, एयर हो गया, नेचुरल गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, इस तरह के जितना भी आप गैसेस देख सकते हैं वो सारे इसके एग्जाम्पल हो जाते हैं। फिक्स्ड शेप का मतलब क्या हो गया, फिक्स्ड शेप नहीं है मतलब कि इसका क्या हो गया, अगर हम गैस कोई है, अगर आप सिंपल भाषा में ऐसे तो एयर दिखेगा नहीं, आप अगरबत्ती जलाते हैं उसका जो धुआं निकलता है, ठीक है, वो तो दिखता है, तो वो भी एक तरह का गैस ही है, कंसिडर कर सकते हैं। तो वो उसका तो आप फिक्स्ड शेप है नहीं, आप देख सकते हैं वो टेढ़ा मेढ़ा होकर निकलते रहता है, उसका कोई फिक्स्ड शेप है नहीं गैस का, ठीक है। उसी तरह से उसका अगर हम लोग वॉल्यूम की बात करें, ठीक है, तो गैस जो है उसका कोई वॉल्यूम फिक्स्ड नहीं होता। अगर हम थोड़ा सा गैस एक पार्टिकुलर जार में रखें तो वो पूरा में फैल जाएगा। आप थोड़ा रखें, ज़्यादा रखें, जितना भी रखें, वो पूरा का पूरा उसमें फैल जाएगा, तो उसका वॉल्यूम भी फिक्स्ड नहीं होता। आप एक पार्टिकुलर, अगर मान लीजिए वन ग्राम गैस है, उसको आप एक छोटे से सिलेंडर में रखें तो भी उसमें पूरा फैल जाएगा। एक लार्ज साइज रूम में रख दें तो भी वो फैल जाएगा, ठीक है। आप इसका एग्जाम्पल के लिए समझ सकते हैं, जैसे परफ्यूम, परफ्यूम जो निकलता है वो तो एक गैसियस है। अगर उसको आप एक रूम में, छोटे से रूम में, एक बाथरूम में अगर उसको आप करते हैं, उसको निकालते हैं तो पूरे बाथरूम में फैल जाता है। एक, एक ही अगर, एक ही स्प्रे अगर निकालें अपने डीओ को तो वो पूरे बाथरूम में फैल जाएगा। उसके बाद अगर उस परफ्यूम को आप अगर रूम में करें तो पूरा एक ही स्प्रे में वो पूरा रूम महकेगा। इस कारण से ये प्रूफ हो जाता है कि ये इसका कोई वॉल्यूम फिक्स्ड नहीं होता है गैसियस का, ठीक है। कैन फ्लो, ये फ्लो, फ्लो के मामले में इसको कोई हाइट और ऊंचाई से नीचा या नीचा से ऊंचा से कोई मतलब नहीं रहता, ये हर डायरेक्शन में फ्लो करता है, ठीक है। इसके बीच का, इसके पार्टिकल के जो बीच की जो स्पेस होती है वो काफी हाई होती है, ठीक है। इसमें as comparison to solid liquid में थोड़ा ज्यादा स्पेस हुआ और इसमें सबसे ज्यादा स्पेस होता है, ठीक है। लेकिन फिर भी पार्टिकल के बीच में अट्रैक्शन होता है, लेकिन बहुत कम होता है, लेकिन होता है, ओके। उसके बाद अगर हम बात करें कंप्रेसिबिलिटी, तो इसको हाईली कंप्रेसेबल को कहा जाता है। गैसेस जो स्टेट है उसको हाईली कंप्रेसेबल कहा जाता है। जैसे सीएनजी गैस हो गया, एलपीजी गैस जो सिलेंडर में आता है, या सीएनजी गैस जो पाइपलाइन से आता है, वो गैसेस फॉर्म में होता है, उसको कंप्रेस करके सिलेंडर में भर दिया जाता है, ठीक है। तो कंप्रेस करने किया जा सकता है गैस को, और ये हाईली कंप्रेस होता है क्योंकि इसके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है काफी कम है और स्पेस भी होता है इसके बीच में, पार्टिकल के बीच में, तो ये आराम से कंप्रेस हो जाता है। इसकी डेंसिटी की बात करें तो ये सबसे कम डेंस होता है Solid Liquid Gas में। अगर तीनों में बात करें तो गैस की डेंसिटी सबसे कम होती है। तो अब क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो इसमें क्वेश्चन है गिव रीजन, ठीक है। तो रीजन बताना है। पहला क्वेश्चन है a gas fills completely the vessel in which it kept. तो जिस वेसल में गैस को रखा जाएगा उसको कंप्लीटली फिल कर देता है। तो इसका रीजन हो जाएगा क्योंकि गैस का फिक्स्ड वॉल्यूम नहीं होता है, उसलिए वो पूरा में फैल जाएगा और वेसल को पूरा तरह से भर देगा। ये इसका रीजन हो गया। दूसरा क्वेश्चन पे बात करते हैं, एक gas exert pressure on the wall of the container. ठीक है, तो जैसा कि अभी अभी मैंने बताया कि जो उनके बीच में मोशन होता है, सबसे अधिक मोशन गैसेस में ही होता है उनके पार्टिकल के बीच में। ठीक है, तो जब मोशन होगा तो पार्टिकल पार्टिकल आपस में भी टकराएंगे और जो कंटेनर में गैस रखा हुआ है उसके कंटेनर पे भी टकराएंगे, तो उसी टकराने के कारण वो गैस प्रेशर एक्सर्ट करता है वॉल ऑफ द कंटेनर पे। ठीक है, तो वॉल पे कंटेनर पे क्यों? क्योंकि रैंडम मोशन होता है, आपस में टकराते हैं, वॉल से भी टकराते हैं, तो वॉल पे प्रेशर एक्सर्ट करता है। इसका दूसरे का रीजन हो गया। Wooden table should be called a solid. Wooden table को solid क्यों कहते हैं? ठीक है, तो इसका आप देख के ही बता सकते हैं क्योंकि इसका शेप जो है वो फिक्स्ड है, वॉल्यूम भी इसका फिक्स्ड है, तो दोनों आधार पे इसको आप जब तक कि अपने से फोर्स लगा के तोड़े नहीं तब तक इसका शेप नहीं बिगड़ने वाला। और इसको जहां पे भी रख दें इसका वॉल्यूम सेम ही रहेगा। पानी के अंदर भी रख दें, स्विमिंग पूल के अंदर ले जाके आप टेबल को रख दें तो शेप थोड़ी बिगड़ने वाला, शेप तो वही रहेगा। तो इसका वॉल्यूम भी फिक्स्ड है, शेप भी फिक्स्ड है, इसी कारण से ये जो वुडन टेबल है ये solid, इसको हम लोग solid बोलेंगे। फोर्थ क्वेश्चन थोड़ा इंटरेस्टिंग है। We can easily move our hand in the air but do not do the same through solid block of wood, we need a karate expert. ठीक है, हम लोग हवा में आराम से हाथ फ्लो करा सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वही डोर रहेगा तो उसके आर पार हम नहीं ले जा सकते अपने हाथ को, जब तक कि हमें आप कराटे एक्सपर्ट नहीं हो तब तक कि आप नहीं कर सकते, नॉर्मल इंसान नहीं कर पाएगा, दरवाजे को ऐसे हाथ से तोड़ नहीं पाएगा। तो ऐसा क्यों होता है? तो इसका रीजन हो गया कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है पार्टिकल के बीच में वो solid में सबसे अधिक होती है, इसीलिए आप जब फोर्स लगाते हैं हाथ से तो इतना इजीली डिफॉर्म होता नहीं है फोर्स। अगर वही liquid होता, मान ले कंसिडर एयर का जो एग्जाम्पल दिया गया है, तो एयर में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पार्टिकल में है ही नहीं, बहुत कम है, तो आप जब हाथ डालिएगा तो आराम से हाथ पार हो जाती है, एयर का जो पार्टिकल हट जाता है, आपका हाथ क्रॉस कर देता है। वही वुड की बात करें, जो वुडन डोर है उसके पार्टिकल के बीच में इतने ज्यादा अट्रैक्शन है कि आप हाथ डालेगा तो हाथ पे ही चोट लगेगा, वो तो अलग होने वाला नहीं। तो ये इसका रीजन हो जाएगा due to high force of attraction between the particle of the solid. तो ये इसका रीजन हो गया। अब अगला पार्ट में, अगले वाले video में हम बाकी इसके आगे का पार्ट जो डिफरेंस है वो सब हम लोग देखेंगे और भी इसका जो पूरा चैप्टर है वो हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो video कैसा लगा? video अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले video में। Thank you.